हमने गुणनखंडों के बारे में पढ़ा है। आइए एक बार उसकी दोहराई करते हैं। क्या आप 18 के गुणनखंड कर सकते हैं? इसके लिए हमें उन संख्याओं को ज्ञात करना है जिन संख्याओं की गुणा से 18 आ सकता है। क्या आप वे संख्याएँ बता सकते हैं? स्वीटी ने जवाब दिया, एक गुणा अठारह अठारह होता है, दो गुणा नौ बराबर अठारह, तीन गुणा छः बराबर अठारह, छः गुणा तीन बराबर अठारह, नौ गुणा दो बराबर अठारह और अठारह गुणा एक बराबर अठारह होता है। यानी अठारह के गुणनखंड एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह हैं और यह बिल्कुल सही जवाब है। आइए हम देखते हैं अब तक हमने जो सीखा है उसमें किन बातों का हमें ध्यान रखना है। सबसे पहली बात, एक संख्या का गुणनखंड उस संख्या का पूर्ण विभाजक होता है। कहने का मतलब किसी भी संख्या का गुणनखंड उस संख्या को पूरा पूरा भाग करता है। प्रत्येक संख्या स्वयं का एक गुणनखंड होती है और एक प्रत्येक संख्या का गुणनखंड होता है। दी हुई संख्या का प्रत्येक गुणनखंड उस संख्या से छोटा या उसके बराबर होता है। प्रत्येक संख्या अपने प्रत्येक गुणनखंडों का एक गुणज होती है। दी हुई संख्या का प्रत्येक गुणज उस संख्या से बड़ा या उसके बराबर होता है। प्रत्येक संख्या स्वयं का एक गुणज है। हमें इन सभी महत्वपूर्ण बातों को याद रखना है। गुणनखंड और गुणज के बारे में हमने भाग एक में पढ़ा था। आइए अब हम आगे सीखते हैं। सार्वगुणनखंड या कॉमन फैक्टर्स किसे कहते हैं, आज हम ये सीखेंगे। सबसे पहले आपको याद रखना है, सार्वगुणनखंड को हम साझा गुणनखंड या उभयनिष्ठ गुणनखंड भी कहते हैं। गुणनखंड के बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं। आइए अब हम सार्वगुणनखंड ज्ञात करते हैं। हमें 20 और 28 के सार्वगुणनखंड ज्ञात करने हैं। सबसे पहले हम 20 के गुणनखंड ज्ञात करेंगे। वे संख्याएँ जिनको गुणा करने पर हमें 20 प्राप्त होता है, सभी संख्याएँ 20 की गुणनखंड हैं। एक गुणा बीस बराबर बीस, दो गुणा दस बराबर बीस, चार गुणा पाँच बराबर बीस, पाँच गुणा चार बराबर बीस, दस गुणा दो बराबर बीस और बीस गुणा एक बराबर बीस है। हम कह सकते हैं बीस के गुणनखंड एक, दो, चार, पाँच, दस और बीस हैं। अब हम अट्ठाईस के गुणनखंड ज्ञात करते हैं। एक गुणा अट्ठाईस बराबर अट्ठाईस, दो गुणा चौदह बराबर अट्ठाईस, चार गुणा सात बराबर अट्ठाईस, सात गुणा चार बराबर अट्ठाईस, चौदह गुणा दो बराबर अट्ठाईस, अट्ठाईस गुणा एक बराबर अट्ठाईस। हम कह सकते हैं कि अट्ठाईस के गुणनखंड एक, दो, चार, सात, चौदह और अट्ठाईस हैं। किसी भी संख्या के गुणनखंड उस संख्या को पूरा पूरा भाग करते हैं। आप विभाज्यता के नियमों का प्रयोग करके भी किसी भी दी हुई संख्या के गुणनखंडों को ज्ञात कर सकते हैं। अब हमें सार्वगुणनखंड ज्ञात करने हैं। हम वे गुणनखंड देखेंगे जो दोनों संख्याओं में हैं। सबसे पहले देखिए एक, दो और चार ऐसे गुणनखंड हैं जो 20 के गुणनखंड भी हैं और 28 के गुणनखंड भी हैं। हम कह सकते हैं कि 20 और 28 के सार्वगुणनखंड एक, दो और चार हैं। तो आप समझ भी गए होंगे कि सार्वगुणनखंड या साझा गुणनखंड या उभयनिष्ठ गुणनखंड, जिन्हें हम इंग्लिश में कॉमन फैक्टर्स कहते हैं, वे गुणनखंड हैं जो दी हुई दो, तीन या चार सभी संख्याओं में होते हैं। आइए कुछ और उदाहरणों से हम इन्हें करते हैं। अब हमें 15 और 25 के सार्वगुणनखंड या कॉमन फैक्टर्स ज्ञात करने हैं। सबसे पहले हम देखते हैं 15 के गुणनखंड कौन-कौन से हैं। एक गुणा पंद्रह पंद्रह होता है, तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह, पाँच गुणा तीन बराबर पंद्रह और पंद्रह गुणा एक बराबर पंद्रह। यानी हम कह सकते हैं कि ये वो संख्याएं हैं जिनकी गुणा से हम पंद्रह ज्ञात कर सकते हैं। उसके बाद हम पच्चीस के गुणनखंड ज्ञात करेंगे। एक गुणा पच्चीस बराबर पच्चीस, पाँच गुणा पाँच बराबर पच्चीस और पच्चीस गुणा एक बराबर पच्चीस। पंद्रह के गुणनखंड हमारे पास एक, तीन, पाँच और पंद्रह हैं। पच्चीस के गुणनखंड हमारे पास एक, पाँच और पच्चीस हैं। अब हमें ऐसे गुणनखंड देखने हैं जो दोनों संख्याओं में आते हैं। सबसे पहले देखिए एक, पाँच। हम कह सकते हैं पंद्रह और पच्चीस के सार्वगुणनखंड एक और पाँच हैं।
अब हमें 35 और 50 के सार्वगुणनखंड ज्ञात करने हैं। सबसे पहले हम देखते हैं 35 किन संख्याओं की गुणा से प्राप्त हो सकता है। एक गुणा पैंतीस बराबर पैंतीस, पाँच गुणा सात बराबर पैंतीस, सात गुणा पाँच बराबर पैंतीस और पैंतीस गुणा एक बराबर पैंतीस। अब हम पचास के लिए देखेंगे किन संख्याओं की गुणा से पचास प्राप्त होता है। एक गुणा पचास बराबर पचास, दो गुणा पच्चीस बराबर पचास, पाँच गुणा दस बराबर पचास और दस गुणा पाँच बराबर पचास। पच्चीस गुणा दो भी हमारा पचास के बराबर होता है और पचास गुणा एक बराबर पचास। हम कह सकते हैं कि पैंतीस के गुणनखंड एक, पाँच, सात और पैंतीस हैं। पचास के गुणनखंड एक, दो, पाँच, दस, पच्चीस और पचास हैं। हमें ऐसे गुणनखंड देखने हैं दो जो हमारे पास दोनों संख्याओं में है। एक, पाँच। हम कह सकते हैं कि पैंतीस और पचास के सार्वगुणनखंड एक और पाँच हैं। अब हम कुछ बड़ी संख्याओं को लेंगे, छप्पन और 120 के सार्वगुणनखंड ज्ञात करेंगे। सबसे पहले देखते हैं एक गुणा छप्पन से हमें छप्पन प्राप्त होता है, दो गुणा अट्ठाईस बराबर छप्पन, चार गुणा चौदह बराबर छप्पन, सात गुणा आठ बराबर छप्पन, आठ गुणा सात बराबर छप्पन, चौदह गुणा चार बराबर छप्पन, अट्ठाईस गुणा दो बराबर छप्पन और छप्पन गुणा एक बराबर छप्पन। उसके बाद हम 120 के गुणनखंडों को ज्ञात करेंगे। आप देख सकते हैं ये वो संख्याएं हैं जिनकी गुणा से हम 120 प्राप्त करते हैं। पहले हम इन सभी गुणाओं को लिखेंगे जिनसे हमें 120 प्राप्त होता है। आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्याओं में गुणनखंडों की संख्या भी अधिक हो सकती है, इसीलिए हमें बड़े ध्यान से इन संख्याओं को लिखना है। हमने सभी संख्याओं को लिख लिया है। अब हम देखते हैं छप्पन के हमारे पास जो गुणनखंड हैं वो एक, दो, चार, सात, आठ, चौदह, अट्ठाईस और छप्पन है। एक सौ बीस के गुणनखंड हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, आठ, दस, बारह, पंद्रह, बीस, चौबीस, तीस, चालीस, साठ और एक सौ बीस हैं। ऐसे गुणनखंड जो दोनों संख्याओं में हैं वो एक, दो, उसके बाद चार और आठ हैं। हम कह सकते हैं छप्पन और 120 के सार्वगुणनखंड एक, दो, चार और आठ हैं। अब हम देखते हैं यदि हमें तीन संख्याएं दी हुई हैं तो हम सार्वगुणनखंड या कॉमन फैक्टर्स कैसे ज्ञात करेंगे। दो संख्याओं की तरह सबसे पहले हम तीनों संख्याओं के गुणनखंड ज्ञात करेंगे। सबसे पहले हम चार के लिए गुणनखंड ज्ञात करेंगे। ऐसी संख्याएं जिनकी गुणा से हमें चार प्राप्त होता है। उसके बाद आठ के लिए हम ऐसी संख्याएं ज्ञात करेंगे जिनकी गुणा से हमें आठ प्राप्त होता है। ऐसी सभी संख्याएं इनकी एक गुणनखंड है। उसके बाद बारह के लिए एक गुणा बारह बराबर बारह, दो गुणा छः बराबर बारह, तीन गुणा चार बराबर बारह, चार गुणा तीन बराबर बारह, छः गुणा दो बराबर बारह, बारह गुणा एक बराबर बारह। और हम देखते हैं चार के गुणनखंड एक, दो और चार हैं, आठ के गुणनखंड एक, दो, चार और आठ हैं, बारह के गुणनखंड एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। अब हम देखेंगे ऐसे कौन से गुणनखंड हैं जो तीनों संख्याओं में हैं। एक, दो और चार तीनों संख्याओं के गुणनखंड हैं। हम कह सकते हैं चार, आठ और बारह के सार्वगुणनखंड एक, दो, चार और आठ हैं। अब हम सार्वगुणनखंड तीन संख्याओं के लिए एक बार और लेंगे, पाँच, पंद्रह और पच्चीस। सबसे पहले हम पाँच के गुणनखंड देखेंगे, उसके बाद पंद्रह के लिए वे संख्याएं ज्ञात करेंगे जिनकी गुणा से हमें पंद्रह प्राप्त होता है। वे सभी पंद्रह के गुणनखंड होंगे और जिन संख्याओं की गुणा से हमें पच्चीस प्राप्त होता है वे पच्चीस के गुणनखंड होंगे। पाँच के गुणनखंड एक और पाँच, पंद्रह के गुणनखंड एक, तीन, पाँच और पंद्रह। इसी प्रकार पच्चीस के गुणनखंड एक, पाँच और पच्चीस हैं। एक और पाँच हमारे पास ऐसे गुणनखंड हैं जो तीनों संख्याओं के गुणनखंड हैं। हम कह सकते हैं पाँच, पंद्रह और पच्चीस के सार्वगुणनखंड एक और पाँच हैं। आइए अब हम सार्वगुणज यानी कॉमन मल्टीपल ज्ञात करना सीखते हैं। ऐसे गुणज जो दी हुई संख्याओं में दोनों जगह हों, यदि हमारे पास तीन संख्याएँ हैं तो तीनों में हो, वे हमारे सार्वगुणज होते हैं। छः और आठ हमें दिया हुआ है। सबसे पहले हम छः के गुणज लिखेंगे। छः को एक से गुणा किया छः, छः को दो से गुणा किया बारह। इसी प्रकार हमें दी हुई संख्याएँ आप देख सकते हैं गुणज के रूप में प्राप्त होंगी। उसके बाद हम आठ के गुणज लिखेंगे। पहला गुणज आठ, उसके बाद सोलह, चौबीस और इस प्रकार हमें आगे गुणज ज्ञात होते रहेंगे। अब हम वे गुणज देखेंगे जो छः और आठ दोनों में हैं। हमें छः और आठ के प्रथम तीन गुणज ज्ञात करने हैं और जो दोनों में होंगे वे हमारे सार्वगुणज होंगे। चौबीस, अड़तालीस, बहत्तर, इस प्रकार हम देख सकते हैं चौबीस, अड़तालीस और बहत्तर हमारे पास प्रथम तीन सार्वगुणज हैं। यदि हम चौबीस का पहाड़ा आगे लिखें तो वो हमारा चौथा सार्वगुणज होगा, उसके बाद पांचवा, इस प्रकार हम आगे सार्वगुणज ज्ञात कर सकते हैं। बारह और अठारह के लिए सबसे पहले हम बारह के गुणज लिखेंगे, उसके बाद अठारह के गुणज लिखेंगे। आप ऊपर वाले उदाहरण में और इसमें देख सकते हैं कि हम आगे कितने भी गुणज ज्ञात कर सकते हैं, उनका कोई भी अंत नहीं है। हमें जितने सार्वगुणज ज्ञात करने हैं उसी के हिसाब से हम उनके कुछ गुणज लेंगे। अब हम देखेंगे कि इनमें ऐसे कौन से गुणज हैं जो दोनों संख्याओं के गुणज हैं। सबसे पहले छत्तीस, उसके बाद बहत्तर और उसके बाद एक सौ आठ। तो प्रथम तीन जो गुणज होंगे वो सार्वगुणज हमारे पास छत्तीस, बहत्तर और एक सौ आठ होंगे। अब हम सौ से छोटी ऐसी संख्याएँ लिखेंगे जो तीन और चार के सार्वगुणज यानी कॉमन मल्टीपल्स हैं। सबसे पहले हम सौ से छोटे तीन के गुणज लेंगे। आप देख सकते हैं ये हमारे सौ से छोटे तीन के गुणज हैं। उसके बाद हम सौ से छोटे चार के गुणज लेंगे। ये संख्याएँ भी आप देख सकते हैं। अब हम ऐसी संख्याएँ लेंगे जो दोनों में उभयनिष्ठ या साझी हैं। बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौरासी और छियानवे, यानी कि बारह के गुणज हमें प्राप्त होंगे। हम कह सकते हैं सौ से छोटे तीन और चार के सार्वगुणज बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौरासी और छियानवे हैं।
अब हम देखते हैं सह अभाज्य संख्याएं कैसे ज्ञात करते हैं। क्या संख्याएं 18 और 35 सह अभाज्य हैं? सबसे पहले हम 18 और 35 के गुणनखंड ज्ञात करेंगे। 18 के ऐसे गुणन यानी गुणा के टुकड़े ज्ञात करेंगे जिनसे हमें 18 प्राप्त होता है और ऐसी संख्याएं आपके सामने हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह, अठारह के गुणनखंड हैं। उसके बाद हम 35 के गुणनखंड ज्ञात करेंगे। 35 के हमारे पास गुणनखंड एक, पाँच, सात और 35 हैं। अब हम देखेंगे कि दोनों में सार्वगुणनखंड या साझा गुणनखंड, जिसे हम कॉमन फैक्टर्स कहते हैं, वो सिर्फ एक है। अब तक आप समझ चुके होंगे, दो संख्याएं जिनमें केवल एक ही सार्वगुणनखंड या कॉमन फैक्टर होता है, इन्हें हम सह अभाज्य संख्याएं या को प्राइम नंबर्स कहते हैं। 18 और 35 सह अभाज्य संख्याएं हैं क्योंकि इनका सार्वगुणनखंड केवल एक है। अब आपको स्वयं करना है, सार्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। आपके पास दो भाग दिए हुए हैं। उसके बाद आपको प्रथम चार सार्वगुणज ज्ञात करने हैं। सार्वगुणनखंड ज्ञात करें, इसमें आपको तीन तीन संख्याएं दी गई हैं और आपको बताना है दी हुई संख्याओं में कौन सी संख्याएं सहभाज्य संख्याएं हैं। आज के लिए इतना ही।